हलो चात्रों, दिख्षान से उठेक में स्वागत है आपका, आज वर्ग आर्ट के लिए विशाय हिंदी में पार्ट मेरी मां, मेरी मां पार्ट जिसके लेखक राम प्रसाद विश्मिल है, राम प्रसाद विश्मिल, एक ऐसे क्रांतिकारी जिनका नाम अमीट अक्षरों में, सोन अक्षरों में, हमारे देश के इतिहास में, अमर सहीदों के नाम में, प्राय प्रथम में ही लिखा गया है, क्योंकि इनकी जो भूमी क्या थी, वह देश के लिए, किसी क्रांति वीड से, किसी मामले में कम नहीं थ यह देश बर्थ थे और अपने देश के लिए ही मात्र तीस बर्थ की आयू में अपने प्रानों को गवा दिये अंग्रेज सरकार ने अपने अत्यचारी नितियों के अंतरगर इन्हें भी फासी की सजा देते हुए सिर्फ इस बात के लिए कि यह स्वतंतरता चाहते थे स्वतंतरता की चाह रखना भी मनुष्य के लिए इतना असुविदा जानको हो सकता है इसका पड़ियाएं अंग्रेजों के सासन में देखने को मिलता है और पूरा भारत जानता है इस बात को कि हमरे उपर ब्रिटिस सरकार द्वारा ब्रिटिस हुकूमत द्वारा कितनी जारतियां होती थी उसी प्रिष्ट भूवी पर लेखक राम परसाद बिस्मिल के घरेलू जो इनका संसकार था इनके जो घर की बातें थी, जो बातें थी, उसके अंतरवती है, उनका बच्पन कैसे बिता अपने घर में, उनी पहलों के अधार पर, उनके जीवनी से एक छोटा सा अंस निकाल कर यहां रखा गया है, आईए देखते हैं छात्रो इस पार्ट में हमें क्या क्या पढ़ना है, तो पहले तो राम प्रसाइब बिस्मिल, जी के बारे में जानते हैं कि इनका जन्म कब हुआ, राम प्रसाइब बिस्मिल का जन्म 11 जुन 1897 को हुआ, इनका जन्म हुआ, इनका जन्म हुआ, एक ब्रामन परिवार में, जिसमें इनकी माता का नाम मूलमती, कहीं कहीं मूलमती भी लिखा हुआ है, मुल्मती भी कहीं कहीं पढ़ने को मिलता है अब यह हो सकता है मात्राओं के भूल के वज़ा से क्योंकि M-O-O-L-M-A-T-I Google पर अंग्रेजी में देखने को मिला जिसका आर्थ होता है मुल्मती परन्तु हिंदी के एक किताब में मुल्मती लिखा हुआ जिला पिता का नाम पंडित मुल्लिधर माता का नाम मुल्मती देवी तथा पिता का नाम पंडित मुल्लिधर था पंडित मुल्लिधर बहुत ही सावरांग तो नहीं थे परन्तु इनका परिवार एक खाता पिता परिवार था एक ब्रामन परिवार था दियोसाय से जुरा हुए परिवार था इनके पिता जी ये चाहते थे कि यह सवतंत्र रह्य सदेव ही सवतंत्र विचायदारा के दारा पीथे बच्पन से ही रामकोशाद बिश्मिल और इनके इसी स्वभावप के कारण कुछ जब सवतंत्रता मिलती है चात्रों तो उस सवतंत्रता का सरवदा ही हमारे हिव्लेक करता है कि कुछ फाइदा उठा ले और अक्सर ये देखने को मिलता है कि उसका गलत फाइदा ही उठाया जाता है सुतनत्ता का खास करके जब अनजान व्यक्ति होता है और अनजान व्यक्ति की उम्र जो होती है वह 10 से 15 के बीच की होती है प्राय प्राया यह तो कहा जाए तो 20 तक 10 से 20 की होती है प्रंतु 15 के बाद तनिक दिमागी तोर पे लोग वाली होने लगते हैं तो उनकी उस समय जो उम्र थी मातर 13 वर्स की उम्र 12 वर्स की उम्र से ही वह कुछ बिसेश किसी गलती के सिकार हो गया थी जिसका चर्चा हम आगे करते हैं फिलाव उनकी प्रमुक रचनाय हुई आपन कथा जीवन की एक छटा और राम प्रसाद बिश्मिल राम प्रसाद की जीवनी आदी उनकी प्रमुक रचनाय थी इसमें इन्होंने यह कभी थे शायर थे साहिट्यकार थे समाज सेवी तथा देश भक्त थे उनकी रूची साहिट्य में अतदिक थी इन्हें अंगरेजी पढ़ने की इक्षा हुई थी और अंग्रे जी जानने की एक्षा ललक इन्हे जो थी वो इनके माता जी के द्वारा ही पूरा किया गया इनके जीवन में जो भी हो पाया जो भी अच्छी चीजे हुई उसमें माता जी का इनके पीछे उनका ही हाथ हुआ करता था उनका ही आसिरवाद हुआ करता था परिवार के और लोग बलई इनके किसी बात पर सामत न हो परन्तु मा अक्सर ही सामत होती थी और जब भी मा सामत होती थी मा सायोग प्रदान करती थी तब उनका वह काम विशिष्ट अर्थों में आता था और एक विशिष्ट अस्थान दे कर जाता था उनके जीवन में जो भी बगलाव आयते जो परिवर्तन आयते सारीरी की मानसिक तता प्राकृतिक सांस्कृति- इन सभी परिवर्टनों के एक मात्रमूल में मां दिखती है और क्यों न हो मां तो माही होती है मां से बरा तो कोई होता ही नहीं इस पार्ट में अपनी मा के बारे में ही राम पसाध बिश्मिल अधिकाधी के वर्नन करते हैं अर्थार यूँ कहा जाए अगर कि यह पार्ट उनके मा के बारे में लिखा हुआ उनका सुव विचार है तो गलत नहीं होगा उनके जो विचार थे उनकी माताजी के बारे में, उनके मन में, उनके हिदय में, वो उन सभी विचारों को इस पार्ट में उन्होंने सुन्योजी तरीके से सजा के लिखा आएए देखते हैं आगे, उनके जीवन में जो एक विशेश्ट बात हुई, बहुत सारी विशेश्व बाते हुई क्योंकि अव्यक्ति विशेश्व थे, कोई भी क्रांतिकारी हमारे देश का विशेश्व में विशेश होता है अथा विशेशन की परिवासा, विशेशन की विशेशन को बताने वाला प्रविशेशन होता है, यह वक्ता नहीं प्रवक्ता थे इनके वचनों में इनके वानी में वह तीज होता था कि अंगरेज काप उठते थे हील जाते थे क्योंकि इन्होंने हिंदुस्तान डिपब्लिकन एसोशियेशन के सदस्य होने के ना थे यह उनकांतिकारी होने के ना थे क्रांतिकारी और हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोशियेशन के सदस्य थे जिसके सदस्य भगत सिंग सुकदेव, राजगुरू, चनल सेखा, राजाथ नाम की पूरी लिस्ट है राम प्रसाद बिस्मिल इनका स्लोगन पूरे देश में राश्ट गान की तरह गाया जाता था, एक स्लोगन बन गया था, सर्फरोसी की तमनना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना ताजुए का दिल में है यह इन ही का स्लोगन था, जिस स्लोगन को आज तक बगतवय की अंतरवेट वक्तव्य वक्ता बोलता है यह प्रवक्ता थे अर्थाथ वक्ता की ही विशिस्ता सेग्रहित थे क्योंकि इन्हें साहिति गून कवी थे और साहिति से अत्रीक प्रेम करने वाले जुरे हुए लोग जमीन से जुरे हुए कहे जाते है उन्होंने मैनपुरी कांड किया, उन्होंने दो बरे कांड कर दिये और इसी कांड के वज़ा से अंग्रेश सरकार बिफर पड़ी और उन्हें मात्र तीस वर्स की आई हुमे 19 दिसंबर 1927 को अगर इस उम्र को देखें 1897 से 1927 तो मात्र तीन वर्स एक तीस वर्स की आई उन्हें प्रत्वित द्वारा प्राप्त हुई थी क्योंकि प्राप्त भले ही अधिक हुई हो परन्तु अंग्रेशों ने छिल लिया अंग्रेश सरकार ने उन्हें फासी की सजादी और उन्हें फासी गोरतपुर जेल में दी गई मैनपुरी कांड और काकोरि workout किया था मैनपुरी में 1818 में 1847 को जन्म हो रहा है इनका 21 वर्ष के मात्र 21 वर्ष कि आयूमें 21 वर्ष के आयूमें इन्होंने मैं published की गटना को अंजाम दिया और मुख्य रूप से एक हीरो का रोली भागते हुए मैनपूरी कांट को इन्होंने 1918 में अंजाम दिया था मात्रे 21 वर्स की उम्र में जब की काकोरी कांट उन्होंने 1925 से अठाट 7 साल के बाद यानि की अपने उम्र के 28 में वर्स में उन्होंने काकोरी हत्या कांट की थी काकोरी में हत्या भी की थी वहाँ पर प्रसाशनिक दल को मार करके वहाँ से उनके संपतिया स्वाब को लूटा गया था काकोरी एस्टेशन पर जिसका इतिहास गवाँ है और इतिहास के पन्नों पर अमर्ता से वह लिखित और वर्नित है और उसके दो वर्स के बाद उन्हें कैदी बंदी बना लिया गया और बंदी बना करके 19 दिसंबर 1927 को गोरत्पुर के जेल में फासी की सजा दे गई ये राम पुसाद बिस्मी के बारे में इनकी जीवनी है इतने कम उम्र के उते वे भी इन्होंने वो काम किया था जो बरे बरे सुर्माओं ने नहीं किया इनका नाम सरेव अमर रहेगा अमर सहीदों में रहेगा और इनके लिए हर वर्स मसालें जलाई जाएंगी सहीदों के चिताओं पर लगेंगे हर वर्स में ले यही तो बाकी उनका निशा होगा और ऐसे करांतिकारी को हम पहे दिल से सलाम करते हैं क्योंकि इन लोगों की बहादरी के बदोलत ही आज भारत आजाद हो पाया और अपने नियमों तता कानून पर चलने के लिए तपर और तयार हो पाया आईए छात्रों इस पार्ट में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं तो सुतंतता सेनानी उच्छे कोटी के कभी और साहित्यकार राम प्रसाद बिस्मिल के जीवन के बारे में जानना इनके जीवन के कुछ पहली के बारे में हम लोग उने जाना शुतंता सेनानी थे ये उच्छे कोटी के कभी और साहित्यकार थे कौन राम प्रसाद बिस्मिल और उनके जीवन के बारे में हम लोग उने जाना कि तीस वर्ष की अलप आयू में ही उन्होंने देश के लिए जो समर्पन का भाव दिखाया जो समर्पित कर दिया वह तो स्वेम को समर्पित कर दिये उनके जीवनी के बारे में कुछ अंस हम देखते हैं कि वो छात्रों सबसे बरी बात यह होती है कि हम क्लास में रहते हैं तो या नहीं जानते कि कल का भविष्य किस्टे लिए क्या चुन रहा है बारत के किसे छेत्र में जाकर आप भारत को सेवा प्रदान करेंगे इसकी या बाते या इसकी कामना हम बले ही अपने हिद्रे में करते रहें परंतु सत्य से परे होते हैं क्योंकि वविस्य के गर्व में क्या होता है या कोई नहीं जानता राम पसाद बिस्मिल भी बच्पन में ऐसे सराज़तों को किये थे करते थे जिन सराज़तों को अगर देखा जाता है तो समाज में उसे बहिस्क्रित किया जाता है उसे बढमास सम्मानित किया जाता है उसे सैतान कहा जाता है और कई उपनाम दे दिये जाते हैं ऐसे बच्चों को परंतु क्या उनका मनोबल बढ़ाने का दूसरा कोई तरीका नहीं होता है और उनी तरीकों पर इस पार्ट में मा के द्Яरा जो तै कि अगैया आ अपने बल्चे के लिए तरीका वह असपस्ट होता है उन blues को समझतना है डूसरा पॉइंट है अपनी कमिया पाचाना अपनी कमिया पाचना यह एय्सा गुमता है मनुष्ठी के जीवन, मैं मनुष्य जाती में एक ऐसी पुपिटी है जो स्वें को पचाने की हम तो आकेखोंटे हैं, टेक्सी की हेड लाइट की तरह बक्ताम की तरह हमारी बरि बरि Bana sequence हैं, लेकिन जैसे ही खोलते हैं, दुसरे को ही देखते हैं, स्वें में जाकने का समय नहीं बले ही कवीर की वानी पढ़ते हैं कि जब मैं था तब हरी नहीं जब हरी मिले तो मैं आई समधिया रामित गया जब दीपक देखिया माही मगर ही सिप्र रटे हुए याद किये हुए उसके मरमत्य को उसके महत्य को और उसके मार्मिक अर्थ को समझना और उसे जीवन में उतारना ही मनुष्यता की परिभासा के अंतरगत आता है अपनी कमिया जरूर हमें देखनी चाहिए अपनी कमिया जो पाचानता है क्योंकि आपसे बेहतर कोई पूरे ब्रमाड में कोई ऐसा वेक्ती नहीं कोई ऐसा जीव नहीं जो आपसे बेहतर आपकी कमियों को जानता हो इसलिए आप ही वह बेहतर वेक्ती होते हैं जो अपनी क प्रद्वियों को पहचान सकते हैं। और आई ही वो सबसे बयतर डॉक्तर हो सकते हैं, कि बिमारी पकर में आ जाने पर हराज संभव कर सकते हैं. हमारी गल्टियां दूसरों के सामने जब जाती है, तो हम उपहास के कारण बनते हैं. हम उपहास मामा जी फुपा जी फुपा जी कि यहां कहीं गए हैं हम promising कि यह साधी बभा में गए है औरने। ऑफ जो देखते हैं नहीं कि एफ इसा इस्टुमेंट है जो तोई से भूलने में BOB भूल रहे हैंे से बहुत बहुन हैं। वह एक अलग प्रकार से हो रही है, तो वाच करने वाले लोग मुलाते हैं और पूछते हैं कि बटा, क्या माक्स आया था पिछले बार आपका, वह बताता है, बच्चा, कि यह हमारा 90% प्लस था, 91 था, 92 था, वह असाज नहीं, बलकि सहज रूप से समझ जाते हैं, कि हाँ, इस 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 अ मेरिटोरियस बॉआ है, यह एक मेरिट रखने वाला लरका है, परन्तु कुछ गून और आचलनों को देख करके, वह असानी से यत्य कर लेते हैं, और किसी एक लरका को बुलाकर करते हैं, कि बबु असा मिजाज मेरा बरबरा गया था नहीं, तो 35% आया था, जानते हैं इन डोनों के साथ क्या अंतर करते हैं यह समाज में, अंतर करते हैं, वो 35% वाले को कहते हैं, कि बबुगा कहां तूठे है, खोज रहे हैं उस समय से, देखो वहां आलू उबाल का रखा है तुरा, चिल और 91% वाले को कहते हैं, कि बटा जी आप आईए बठी नहीं, यहां पर तुरा सा बाते करनी हैं आपसे, यह बातें एक को अभू आप देखने के बात से, कैसा में सुसूता होगा, उन सभी चीजों का जर है, तो सिक्षा, इस पार्ट में उसी सिक्षा पर दिया गया है, कि मा अपने विश्वास सम्मत अपने बच्चे के साथ सिक्षा से जूरी रहे, तो निसंदे उसका बेटा अगर कुपुतरता के तरफ, अगर इसी गलत संगती के तरफ जा भी रहा है, तो वा आपस आ जाएगा, और अपने अंदर जो संसकार चाहिए थे, उसके अंदर आपक तरीका आपका होना चाहिए, अपने जीवन के सही दिशा चुनने के लिए प्रत्ने सिल बनना, और तब जब अपनी गलती को हमी पहचानने वाले वो अब्रतर देखती हैं, तो अपनी गलती को अगर पहचानते हैं, तो पहचानने के बाद अपने जीवन की सही दिशा चु तो आप वहाँ पहुंच के बदल दीजिए, किसने रोका है, हम दोस लगाते रहेंगे, तब तक संभव नहीं है, क्योंकि दोस लगाने में एक उंगली हम उठाते हैं, ये उंगली ये संकेट छिन है, इसी को दोस लगाने इन्होंने ही किया है, यही किये है, यही ये काम किये हैं, तो जब भी हम एक उंगली उठाते हैं, बाकी के अपने ही तीन उगली अपने तरफ उठ जाते हैं, अर्था तीन उगला हम स्वयम दोसी बन जाते हैं, अगर दोस लगाते हैं, तो तीन उगला स्वयम दोसी बन जाते हैं, दोस लगाने के बजाए, चिंतन करके उसे पढ़ना अग्ला मोटीव है इस पार्ट को पढ़ने में महान लोगों की आत्मकतायां पढ़ना राम पसाग बिश्मिल चुकि उनकी सोच उनकी विचारदारा उनका सिंसकार महान था इसलिए वह महान थे और उनकी आत्मकतायां पढ़ने से हम अपने उपर भी विचार करके और ऐसा लगेगा उनके इस कहानी को पढ़ने के बाद कि मेरे ही जीवन में गटित कुछ गटनाएं हैं जिससे में जो खाती हुए इनकी गटनाएं हैं अपने देश के महान का अंतिकारियों के जीवन से सिख्छा लेना तता अंतिम है पॉइंट अपने पार्ट को पढ़न पता बौधिक ग्यान अरजित करना बौधिक ग्यान अताप पर करके सिर्फ छोड़ दिये तो फाइदा क्या है अगर जीवन में उतार लिये तो फाइदा क्या है या दोनों ही फाइदों का अंतर समझना है तो इसे अपने जीवन में जरूर उतार लेना है आईए आगे पा सुखन के बारे में बताते हैं, अपनी बुरी आदतों का जिक्र किया हैं। जिसे लेखत की मादवारा उन्हें फीट साथी। राष्ते पर लाने की सफल कोसिस दरसाते हुए मा को अपना सच्चा मित्र बताया है है। mother is a best friend मा सबसे अच्छी दोस्त होती है क्यों होती है क्यों कि प्रतेव दोस्तों को कोई स्वार्थ होता है ये आएगा तो घर से आम लेके आएगा आम तो खाने को मिलेगा ये मला दोस्त है उसका स्वार्थ होता है लेकिन मा ऐसी दोस्त है जिसकी अपनी कोई स्वार्थ नहीं वो तो खुद बिमार रहे और आपको तनिक भी खरोच आजाए तो खुद बिस्तर से उठ जाती है और आपका ख्याल रखती है कि बेटा बहुत लग गिया है चोट वो मा निस्वार्थी प्रेमी है निस्वार्थ भाव से आपको प्रेम करती है और वो कभी भी आपका बुरा नहीं चाहती इसलिए उससे बेटर मित्र तो होई नहीं सकता कोई और उनके ही प्रेयासों से उनका बच्चा सुधर चुका था जब मैं चौथा पास करके पांचवे दर्जे में पहुँचा इस बच्चा में थे चौथा में पास करके पांचवे में पहुँचे उस समय मेरी आवस्ता लगवग चौदा वर्ष की होगी इसी बीच अपने पिता जी के संदूग से रुपिये चुराने की आदत पढ़ गई बहुत बनी आदत पढ़ गई अच्छी आदत है ना पापा परिशा मांगने पर देंगे नहीं एक काम करते हैं बीने मांगने में मेरते हैं संदूग से मिकाल लिए और आजटसी पर गई थी इनकी इन पैसों से उपनियास खरीद कर खुब परता बेरी गुर्ट और चोरी की पैसों से वो क्या करते थे उपनियास खरीद करके परते थे आज कल तो जात्रे मोबाइल करने मिलेंगे पढ़ने की किताबों की क्या ज़रूरत मोबाइल पर भी जाएंगे लेकिन स्वतंतता जब भी मिलती है तो मनुष्य की प्रवित्ती में है और उसी समय तो उसकी परिक्षा होती है कि आप उस स्वतंतता का किस तरह से फायदा उठाना चाहते हैं निगेटिविटी आपने होगी तो नजायज होगा और पोजिटिविटी होगी तो आप निसंदे अग्रसर होगी अपने जीवन पत पर तो इसी बीच अपने पिता जी के संदूक से रुपिये चुगाने की आदत पर भी थी और इन पैसों से वो उपनियास करिद कर खुब पढ़ते थे पुस्तक बिकेता महास है पिता जी के जान पाचान के थे अग्सरी ऐसे दिकत हो जाती है चात्रों को पिता जी के जान पाचान के थे इस वज़ा से उन्होंने उन्होंने पिता जी से मेरी सिकायत की अब क्या होगा अब तो पिटना चलेगा पापा और क्या करेंगा उतना टाइम थोड़ी है उनके पास कि तुमको ममी की तरह बैठके समझाएंगे इसमें वो अपना काम जल्दी से कर देने के लिए तुरंत सौटकॉट रास्ता अपनाते हैं और पिटना उठाते हैं उन्होंने भी कुछ ऐसा ही किया अब मेरी जाच होने लगी मैंने उन महासे के यहां से किताबे खरीज़ना छोड़ दिया न रहे बास न बजे बसली जाओ मैं तुम्हारे यहां से किताब खर देंगा न तुम जाए के पापा को खोड़ के काओ विचारा एक कस्टमर उनका भाग गया उनके एक अच्छे आधत के वज़े से मैंने उन महासे के यहां से किताबे खरीज़ना छोड़ दिया अब मैं सिगरेट भी पीने लगा दीरे दीरे सुमार चर्टे जा रहा है यह किस उम्र के है तो इस समय यह जब चौथा पास किये हैं और फाइट क्लास में गये हैं तो स सभाव से आप समझ सकते हैं इनकी उम्र क्या होगी और ऐसे उम्र में इन्होंने ऐसे अलंकृते सिद्धानतों को अपना लिया जिससे इनका जीवन तो दनी होने वाला था सिग्रेट भी पीने लगा बुरी आगतों का गूल लगना आरब ही हुआ था अब इस उल्वात थी कि इश्वर ने बड़ी सहाइटा की देखिए कई वार ऐसी बाते होती है जो गाजियन्द के द्वारा जब कहा जाता है उस समय तत कालिन समय में बड़ा ही कराब लगता है चात्रों को बच्चों को गर में अपने माता पिता द्वारा भी कहे गए बातों में लेकिन बाद में जब समझ में आता है तो यह पता चलता है कि नहीं उन्हों ने उस समय जो बातें कही जो समझाई वह बहुत ही उचित बात थी एक बार ऐसा इस्थिती हुआ हमारे जीवन में भी मैं भी अपने गर से जाता था और पूल के नीचे इसकूल जाने के बजाए पूल के नीचे जाता था और वहीं बैठ जाता था दो-तिन दिन अभी शुरुआत हुई थी एक मैरे परम मित्र थे इनता की परिशीमा पार करते हुए गहरा प्रेम करते थै और उनके ही संगती का प्रभाव परा, मैं मैं दोस्त तो भले ही लगा रहा हूं उनका लेकिन मेरा भी दोस्त कम नहीं था, क्योंकि मैं उनके साथ तो जा रहा था उट के lied से चलके अब पूल के नीचे हाराम फरमाते थे क्योंकि स्कूल में जाने से ठर लगता था सब लोग डंटा भांचते थे उग देहाया का डंटा मेडिल स्कूल में दो दिन के बाद तीसरे दिन दुसरे दिन मेरे बड़े भाई साब को बड़े वहिया को मेरे या अंदेशा हुआ कि जरूर कुछ न कुछ गरबर है और ये गरबर होने के अंदेशा होते ही वह हम लोगों के पीछे किये और पीछा करने का नतीजा हुआ कि हमारे गुप्त अड़े के बारे में उन्हें पता चल गया पूल के अंदर जैसे ही प्रवेश करके हम लोग अभी बैठे ही थे अपना आसन जमा कर तब तक इनका प्रवेश हुआ और पूल में एक ही तरफ से दरवाजा था निकलने का दूसरे तरफ को बंद रखा गया था वह कवच सुरक्षा कवच हम लोग की कोई सुरक्षा नहीं कर पाया और बैठे है डंटा से जो वहाँ स्वागत हुआ उस स्वागत का यह पत्कालिम प्रभावपरा कि आज तक इस खुल कभी छुटा नहीं तो उस समय तो बहाँ चोट लगा दर्ड हुआ बहुत अंदर यह हो रही थी कि बहुत खराब आदमी है बहुत गंदे आदमी है भईया हमको मार दिये हैं लेकिन आज ऐसा समझ में आता है कि अगर उन्होंने उस दिन नहीं मारा होता तो क्या मैं जहां हूं वहां होता नहीं आदतें बिगरती जाती है और आम जब सरन पढ़ाता है सरने लगता है तक्छन ही अगर उसके उन हिस्सों को अगर उससे हटाया ना जाए उन आदतों को हटाया ना जाए तो फिर वह नासूर बन जाता है अता रामपसाद बिस्मिल के भी जीवन में कुछ ऐसा ही हुआ इस्वर में बड़ी सहयता की कैसे की एक रोज मैं पिता जी के संदुक से रुकिया निकाल ही रहा था कि अचानक संदुक्ची खटबे मा को संदेव हुआ और उन्होंने मुझे पकर लिया मा पकर लिया अब क्या होगा उनकी वो दसा नहीं ही पिताई नहीं ही परंतु मिठाई भी नहीं मिली मिला क्या इस्वर की किपा से यह दखिए लिख रहा है कि इस्वर की किपा से मेरी चोरी पकर लिगई नहीं तो दो चार वर्सों में दिन का रहता न दुनिया का इस दिन का अर्थ होता है न गरीब हो पाता और नहीं ये橋 दुनिया में हमको अस्थान मिलता है क्योंकि चोर बनना परता चोरी का इल्यामा आता और जब आज़त खराब होते जाती है तो आप आज अपने घर में किये कल कई और भी कर सकते थे क्योंकि आज़त को आप पकड़ें आपको आज़त नहीं पकड़ती। आदतों को मनुष्य नहीं, मनुष्य को आदते नहीं, आदतों को मनुष्य पकरता है, हम पकरते हैं, हमें आदती आकर नहीं पकरती हैं, इसलिए उनकी वह आदत छुट गई, यहां पर राजा दुश्यन्त द्वारा जो सकुंतला को कहा गया था एक पद, कि डूबने के आया था और डूब गया, अच्छा हुआ जो डूब गया, वरना डूब ही जाता। यह साथक सी दोबरा है, राम पसाथ बुश्मिल के साथ, क्योंकि वह जिसमें डूब रहे थे, उसमें वह तो डूब ही जाते। वो अच्छा हुआ जो इसे नदी में डूगे क्योंकि नहीं डूगते तो वास्तों में डूगी ही जाते इसके बाद भी मैंने बहुत घंटे लगाई किन्तु मेरी चल न चल सकी इसके बावजूद भी उने बहुत तरह के प्रयोग किये चोरी करने के लेकिन अब उन तो सर्विलान्स में रहते थे ममी की देख में रहते थे मामी का नजर हुआ था क्योंकि ममी जान चुकी थी की मेरे बेटे का मेरे प्यारे लाल का आदत खराब हो रहा है इसी पेकार के कुटेओं के कारण मने ग़लत कार्जों के कारण दो बार मिडिल परिच्छा में अनुतिर्ण रहा ऐसे ही ड्रामा करते रहते थे और दो बार अनुतिर्ण हो गए वो भी मिडिल क्लास में आठ तक जाते जाते तब मैंने अंग्रेजी पढ़ने की अंग्रेजी पढ़ने की इच्छा प्रकट की अब उन्हें ऐसा सुजा कि वो अंग्रेजी पढ़ें पिता जी मुझे अंग्रेजी पढ़ाना नहीं चाहते थे बलकि किसी ब्योसाय में लगाना चाहते थे परन तुम माता जी कि किपा से मैं अंग्रेजी पढ़ने भेजा गया यहां पर माने उनका सवयूग किया इन्हें अंग्रेजी पढ़ना लड़का चाहता है तो इसको भेजना चाहिए और पिता जी तो ब्योसाय में लगाना चाहिए थे क्योंकि वह जानते थे कि यह नलायक हो गिया यह निरलज है इसको लाज सरम है नहीं इसको लायक बनाने के लिए ब्योसाय में लगाए परन्तु मा का चाहिए सपूर्ट उने हुगा इसी भी परोष के देव मंदिर में एक पुजारी आ गए और जब वह अंग्रेजी के तरफ उनका रुक मुरा था तो उसी समय में देव मंदिर में भी एक पुजारी आ गए वह बरे ही सचरीत व्यक्ति थे चात्रों इन्होंने जो कहा है कि इश्वर की क्रिपा इश्वर की क्रिपा तो सदेव सब पर रहती है और जिसके साथ जिन बच्चों के साथ मा की क्रिपा हो वहाँ पर तो इश्वर की क्रिपा तो हूनी ही है यहां भी कुछ ऐसी ही बातें थी, वहां पर विष्वर की क्रिपा हुई और देव मंदिर में एक ब्रामन देव आये, पंडी जी आये, पुजारी जी आये, वह बड़े ही सचरीत देखती थे, सचरीत मनें उनके चरीत में सच्चा ही जलकती थी, बोईदार देखती तो के धा थे, मैं उनके पास, मैं उनके पास उठने बैठने लगा, कुछ पुजा पाठ भी सिखने लगा, पुजारी जी के उपदेशों का बड़ा अच्छा प्रभाव हुआ, अब ये पुजारी जी के साथ जब रहने लगे, तो संगती का प्रभाव पढ़ता ही है, वहां सचरीत बैठी के साथ उनका उठना बैठना जब सुरू हुआ, तो उनके भी हिद्रे में जो मैल था, वह स्वच्छिता को प्राप्त करने लगा, साफ होने लगा, उनका हिद्रे जैसे ही साफ हुआ, तो देखते होंगे चात्रों की दिवाली पुजा से पहले हमारे जाज सचरीत बैठी के लिए जो लक्षमी के रागमन से पहले शुप दरदददर जाओ, वास्तों में जो सफाई होता है, वह सुच्छिता का ही कारक होता है, क्योंकि यह मनता है हमारे देश में, कि जब जास सुच्छिता रहेगी, वह लक्षमी बिरजमान होenे होगी, वह धन, धान्य, संपन्य, संपन्यता और सुहाधिता आधी जैसे लक्षन उतपती लेंगे, जितने भी सुकर्मी के जुक्ते सब्द हैं, जितने भी अच्छे कर्मों के जुक्ते जो सब्द बने हैं, बनाए गएहे हैं, अलंकित सब् अधिक समावेश होगा हमारे जीवन में और तब हमारा जीवन हमारा मन साफ हो जाएगा क्योंकि तन की सुद्धी असनान से और मन की सुद्धी ध्यान से होती है मन सुद्ध होते गया तो उनका भी ध्यान अब पुजा पाठ में लगने लगा और वह सिखने भी लगे पुजारी जी के उपदेशों का उनके उपर प्रभाव पड़ता था सच्चरीत ब्यक्ति के बातों का प्रभाव पड़ता ही है और जहां परभी संसकार हो अच्छा वहाँ जरूर पड़ता है अभी राम प्रसाइब बिस्मिल को संसकार था उनके परिवार के द्वारा दिया गया संसकार जिसके अंतरवत उन्हें अच्छा लगता था मैं अपना अधिक्तर समय पढ़ने में ब्यतित करने लगा और तब वो अपना अधिकान समय पढ़ने में व्यतीत करने लगे चात्रों इस पार्ट का एक हिस्सा भी बाकी है अगले पार्ट में उस हिस्से को मैं आपनों के समक्ष रखूंगा तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन मंगल मैं हो